नमस्कार आप सबका स्वावत है मेरे चैनल पर आज हम बनाएंगे मुफली मसाला यह बहुत ही कुख इसनेक है बहुत ही अच्छा है सभी पसंद करते हैं इसको तो चलिए शुरू करते हैं इसके लिए हमने 1500 ग्राम मुफली के दाने लिए और यह एक कफ वेशन लिया है एक कि छींग गरम मसाला चाट मसाला एक चमष नमक टेस्ट के अनुड़ि के अनुशार हल्दी एक चमष लालमिक्षपावडर एक चमष पानि लिया है ऊएल धल्ले के लिए तो सबसे पहले हम इसको जाली में दालेंगे पानि और पानि आज पालिकी नम्हीं को जाया है उत्र कोट करेंगे और वैसे तो ये दो तरह से बानती है। शहने तो आप बेशन में गोल के बना लें इसको तो खुट करेंगे लिए बहुलेग सबस्ट liz रिए हम नमक रखेंगर ज subsidy सब्सक्राइस बालेह ले लेंगे, गरम मसाला, चाट मसाला, हींग, और इसको मिक्स करेंगे, और इसको मिक्स कर लेंगे मसाले इसमें, मुफली इसमें डाल लेंगे हम, इससे कोटिंग कर लेंगे इसमें, हाँ से कर लेंगे इसको, यह सुकर सुकर, इसमें जो बेसन मसाला हो रहा है, इसमें थोड़ा सम पानी डाल के इसको मिक्स कर लेंगे, इसमें ही चड़ जाएगा, इसकी कोटिंग उतरेगी नहीं, अच्छे से हो जाएगी, मिलाने के वाँ, इसको 5-6 मिनिट के लिए हम इसको रख देंगे, सेज के एक एक डाला अलग हो जाएगी, इसमें चिपकेगा नहीं, इसमें रख दिया इनको और हमारा तेल गरम हो गया है, गैस खुल, आन करते तेल गरम रठाता हमारा, और इसमें, मीडियम गैस में डाल लेंगे, एक एक करके इसे डाल देंगे इसमें, सारे में इसी तरह से डालने है, इसको चलाते रहेंगे, फिर हम डालने के वाब में, मीडियम गैस पर, एक एक डाना मुझे ऐसे ही, दीमे देमे इसको सेखना है, इसी तरह से मुझे सारे बनाने, गैस मीडियम रखनी है, जब तक ये ब्राउन ना हुझा, तक तक इनको सेख से रहेंगे, इसको निकाल है, किसी डीज पेपर भी निकाल सकते हो, इसका तेल जो है, वो निकल जाएगा, सारे हम इसी तरह से बनाने है, इसने एक तयार है, ये बहुत ही टेस्टी बने हुए है, और इन्हें चाए या कॉफी के साड़ लिया जाए, तो इनका स्वाधी बहुत बढ़ जाता है, तो ये बहुत ही टेस्टी अच्छे बने हुए हैं, और आप लोग भी इनको बनाएए, और अपनी फैमिली मेंबर समभी को टेस्ट कराएए, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो, तो लाइक सेयर सस्क्राब करिए राओ, थाइम्ट्यू,